हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं योटूब चैनल आज मैं अपनी इस वीडियो में बालों के लिए भिंडी से बने हेर मास्क लेकर आई हूँ भिंडी बालों को सुन्दर बनाने के लिए वर्दान की तरह काम करती है बिंडी स्कैल्प के बलड सर्कूलेशन को बढ़ाती है जिसके कारण बालों की ग्रोथ भी बढ़ती है साथ ही डेंडरफ अटाने और बालों को चमक देने का काम भी करती है उलजे और करली बालों के लिए बिंडी को बहुत ही अच्छा मोश्चरा जर्माना गया है यह नेच्रल बालों में इसकी नमी को बैलेंस रखती है स्कैल्प की खुजली को खतम करती है आज मैं आपको बिंडी को बालों पर यूज करने के दो ऐसे सान से तरीके बताऊंगी जिन्हें अपना कर आप अपने बालों को सुन्दर बना सकते हैं फ्रेंड्स इन उपायों को जाने से पहले यदि आपने मेरे सेत और स्वास्ते चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज से सब्सक्राइब कर ले जिससे आपको लेटर यूजफुल अपडेट्स बिलते रहें जिने यूज़ करके आप अपने अच्रिबीटी को बनाए रख सकते हैं आईए अप चानते हैं भिंडी को बालों के लिए कैसे यूज़ करना है हमारा पहला तरीका है सबसे पहले 10-15 भिंडी को अच्छे से दो कर काट लें इसके बाद एक लिटर पानी में कटी ही भिंडी को डालकर 4-5 मिंट हलकी आज पर उबलने दें पांच मिंट बाद गैस को बंद करके तयार पानी को ठंडा होने के लिए रख दें ठंडा होने पर इस पानी को च्छान कर इसमें दो चमच नीबू का रस मिला ले बालों में शैंपू करने के बाद लास्ट में इस पानी से बालों को धो ले हमारा दूसरा तरीक है आट-दस भिंडी को धो कर बीच में से काट ले अब एक लास पानी में इस कटी ही भिंडी को डाल कर तब तक उबाले जब तक यह हलका गाड़ा लिक्वीड की तरह ना बन जाए लिक्वीड फोम में आने के बाद इसे चान कर ठंडा कर ले ठंडा होने पर इसमें एक चमच शहद एक चमच नीबु का रस और हाप चमच को कोने टोड मिला कर बालों की जड़ों में लगा ले और 30 मिंड बाद बालों को हर्बर शैंपू से अच्छे से धो ले फ्रेंड्स ये थे दो असान से भिंडी से बने हेर मास्क आप अपनी सुईधा अनुसार कोई भी हेर मास्क ना कर अपने बालों पर ट्राई करें और रजल्ट देखने के बाद मुझे कमच जरूर करना साथ ही वीडियो पसंद आने पर लाइक बेशेर करना ना भूले थैं